असराम मुलेकुम दोस्तों आज हम बनाएंगे रात के बचे हुए चावलों से टेस्टी नास्ता उसके लिए हमें चावल, बगारने के लिए हमें चीए थोड़ी सी प्यास, जीरा, मिर्ची, गार्णिश के लिए थोड़ी सी कोट मिर्ट और हल्दी यहां पर हमने तीन टेबल स्पून तेल गरम करने के लिए रखा है अब हम इसके ने टालेंगे हमारी प्यास प्यास को हम थोड़ा गोल्डेन ब्राउन होने तक का तलेंगे प्यास को हमारी प्यास देखे थोड़ी गोल्डेन ब्राउन हो गई है अब हम इसके एंडर डालेंगे थोड़ा जीरा और हरी निकीश पटीवी प्यास हम अपना चूला थोड़ा स्लो पर लेंगे अब इस चेंडर डालेंगे हमारे राद के बचे हुए चावन कर दोड़ा जाई जब लुआ टुए जगएगगगगगगगगगगगगगगगगगगग- अब हम अपना चूला फास्ट करके इसके अंदर डालेंगे हल्दी और कोटली इसको अच्छे ते चला लेंगे अब हम अच्छे तरह अच्छे तरह से इसको मिला लिया है अब हम इसके उपर दखतन लगा के तीन मिनेट रग देंगे अब हम अच्छे तरह से तेन मिनेट रग देंगे देखिए हमारा नास्तन तयार है आईए आप भी हमारे साथ नाश्ता करिए अगर आपको हमारा डिश अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें और कमेंट करें